हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Neelam Garg. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ जन्माष्टमी स्पेशल पंच mewa paag. तो उसके लिए यहाँ पर मैंने कुछ तैयारी की हुई है। तो यहाँ पर मैंने एक बाउल भर के मखाने लिए हुए हैं, एक बाउल भर के ही मैंने यहाँ पर बादाम लिए हुए हैं, थोड़े से काजू लिए हुए हैं, किशमिश ली हुई है और एक गोले को कद्दूकस करके रखा हुआ है गाइस। और यहाँ पर मैंने कुछ यहाँ पर मगज़ लिए हुए हैं, एक कप देसी घी लिया हुआ है और मैंने यहाँ पर दो कप चीनी ली हुई है। सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई में थोड़ा सा देसी घी ऐड करेंगे और इसमें यहाँ पर सभी ड्राई फ्रूट को सबसे पहले हम तल लेंगे। तो यहाँ पर घी मेल्ट हो चुका है, आप देख सकते हैं, और फ्लेम को मैंने मीडियम हाई रखा हुआ है। तो सबसे पहले इसमें बादाम ऐड करेंगे और हम काजू ऐड करेंगे और दोनों ही चीज़ों को हम यहाँ पर हल्का सा भून लेंगे जिससे कि इसमें क्रंचीपन आ जाए। तो सबसे पहले यहाँ पर काजू ऐड कर देंगे और काजू को हम हल्का सा यहाँ पर कुक होने देंगे और फिर उसके बाद यहाँ पर बादाम ऐड करेंगे। फ्लेम को हमें बिल्कुल भी हाई नहीं करना है, हमें ध्यान रखना है कि ये जलने नहीं चाहिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, मैंने एक कप से थोड़ा सा ज़्यादा बादाम लिए हुए हैं। तो हम इन पंचमेवा को थोड़ा सा ज़्यादा ड्राई फ्रूट के साथ ही बनाकर तैयार करेंगे। तो इनको हम यहाँ पर मीडियम हाई फ्लेम पर तल लेंगे। तो इनको हम इस तरीके से फ्राई करेंगे। तो लगातार हम इन्हें चलाते रहेंगे जिससे कि ये इवनली कुक हो जाए और इन पे हल्का सा कलर इनका चेंज हो जाए और ये क्रंची हो जाए। और आप देख सकते हैं इनका हल्का सा कलर चेंज हो गया है, साइज़ में थोड़े से बड़े हो गए हैं। और यहाँ पर एक कढ़ाई ले ली है, फिर से सेम कढ़ाई में थोड़ा सा घी ऐड करते हुए मैंने मखानों को भी सेम तरीके से ही तल लिया है। और फिर मैंने यहाँ पर थोड़ा सा घी ऐड करते हुए मगज़ को भी कुक होने दिया है। मगज़ जब हल्के चटकने लगे तो तब इसमें किशमिश को ऐड कर देंगे और किशमिश भी फूल कर तैयार हो जाएगी। तो उसके बाद यहाँ पर कद्दूकस किया हुआ डेसिकेटेड कोकोनट इसमें ऐड कर देंगे और इसको भी हम लो फ्लेम पे लगातार चलाते हुए हल्का सा भून लेंगे। और इसे भूनने से जो हमारी पंचमेवा है वो लॉन्ग लास्टिक चलती है, लॉन्ग टाइम तक वो ख़राब नहीं होती है। तो और किसी भी तरीके की इसमें कोई स्मेल नहीं आएगी। तो यहाँ पर मैंने सेम कढ़ाई ले ली है और कढ़ाई में मैंने पानी ऐड किया है दो कप और पानी को हम गर्म होने देंगे। ये रेगुलर कप है, आप देख सकते हैं, इसका, इससे मैंने इसका मेज़रमेंट किया है। और पानी में एक बॉईल आने देंगे और इसमें चीनी ऐड करेंगे। तो पानी अच्छे से गर्म हो चुका है। उसके बाद यहाँ पर इसमें दो कप चीनी ऐड करेंगे और चीनी को भी पानी में डिज़ोल्व होने देंगे। और फ्लेम को मैंने यहाँ पर हाई किया हुआ है। हाई फ्लेम पे लगातार चलाते हुए हमें इसमें चाशनी तैयार करनी है। तो इसमें दो तार की चाशनी हम बनाकर तैयार करेंगे।
तो आप देख सकते हैं चीनी धीरे धीरे मेल्ट होने लगी है। तो यहाँ पर मैंने इन सभी ड्राई फ्रूट को बारीक बारीक कट कर लिया है। तो इसको मैंने बहुत ज़्यादा ही बारीक किया है, इसे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है पंचमेवा। तो देख सकते हैं मैंने इसको चेक कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इस एक थाली को देसी घी लगाकर ग्रीस कर लिया है। तो आप चाहे तो इसको पानी में भी बहुत ही इजी है इसको चेक करना कि चाशनी हमारी तैयार हुई है या नहीं हुई है। तो पानी में एक ड्रॉप को हम डालेंगे और इस तरीके से उठाएंगे। अगर हमारे हाथ में इसका चाशनी का एक बॉल सा बन जाता है तो चाशनी हमारी है पंचमेवा बनाने के लिए रेडी हो चुकी है। बट अभी चाशनी में थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो एक तार इसमें बन चुका है, हमें यहाँ पर दो तार की चाहिए। तो आप देख सकते हैं चाशनी में इस तरीके से फिंगर में लगाते हुए इसको चेक कर लेंगे और आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा इस तरीके के जब झाग आ जाते हैं तो चाशनी बनकर हमारी तैयार हो जाती है। और पानी में जो मैंने ड्रॉप ऐड किया वो भी नीचे जाकर बैठ गई है। तो इसका मतलब चाशनी हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। तो जो मैंने यहाँ पर सभी ड्राई फ्रूट को कट किया हुआ था तो इनको मिक्स कर देंगे चाशनी के अंदर। तो सारे ड्राई फ्रूट को इसमें ऐड कर देंगे। चाशनी के अकॉर्डिंग ही आपको ड्राई फ्रूट को इसमें ऐड करना होगा। और आप देख सकते हैं थाली में मैंने थोड़े से ड्राई फ्रूट को बचा लिया है, चाशनी के अकॉर्डिंग ही इसमें ऐड करेंगे। पहले इसको एक बार हम मिक्स कर लेंगे। तो बाकी बच्चों को भी मैंने उसी में ऐड कर दिया है। तो इसको हमने गैस से उतार लिया है और इसको मैं लगातार चलाती रहूँगी। और एक थाली जिसको मैंने ग्रीस करके रखा हुआ था, देसी घी लगा कर रखा हुआ है, तो इस पर सारे हम मिक्सचर को ट्रांसफ़र करेंगे और इसको हम स्पैचुला की हेल्प से सेट होने के लिए थाली में इक्वली फैला देंगे, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा गर्म है। तो स्पैचुला की हेल्प से हम इसको फैलाएंगे थोड़ा सा केयरफुली गाइस, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा गर्म होता है। तो इसको हम थाली में फैला देंगे। जितनी भी आप पंचमेवा पंजरी को तैयार करना चाहते हैं उसी के साइज़ के अकॉर्डिंग, जितनी आप पतली या मोटी रखना चाहते हैं उतना ही आप इसको फैला सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने इसको मीडियम साइज़ का ही बनाकर तैयार करूँगी। तो थोड़ी सी थाली में स्पेस रह गया है तो मैंने इसको इवनली स्प्रेड कर दिया है और इसको हम यहाँ पर जमने के लिए छोड़ देंगे। जब ये अच्छे से सेट हो जाएगी तो हम इसको कट कर लेंगे, बट इसको प्रॉपर जमने से पहले ही हम इसमें कट लगा देंगे, जिससे कि हमें इजी हो जाए इनको निकालना। तो यहाँ पर एक नाइफ़ को मैंने हल्का सा देसी घी लगाकर ग्रीस कर लिया है, जिससे कि जो हमारी पंजीरी है सेट होने लगी है वो इसमें ना चिपके। देख सकते हैं आप काफ़ी हद तक ये सेट हो चुकी है। तो इसमें हम कट लगा लेंगे। जिस भी शेप में आप इनको कट करना चाहते हैं उसी शेप में आप इसको कट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं सिंपल ही चौकोर पीस में इसको कट करने वाली हूँ। तो इसमें इस तरीके से कट लगाकर हम कुछ देर के लिए इसको छोड़ देंगे, इससे बहुत ही बढ़िया हमारी पंजरी सेट हो जाएगी।
तो इसको हम जमने के लिए छोड़ देंगे और आप देख सकते हैं इसको हम टच करके देख लेते हैं। तो यहाँ पर पंजरी हमारी बहुत बढ़िया से सेट हो चुकी है। तो अब इसको हम कट लगे हुए निशानों पर एक बार फिर से नाइफ़ को चला देंगे और इनको हम पीसीस को अलग निकाल लेंगे। तो बहुत ही बढ़िया जमकर बनी है हमारी जो पंजरियाँ हैं। तो देख सकते हैं आप इतने बढ़िया पीसीस निकल कर तैयार हुए हैं। तो सभी को सेम तरीके से हम कट लगाते हुए थाली में से अलग निकाल लेंगे और इनको बिल्कुल ठंडा होने देंगे। जब ये बिल्कुल ठंडा हो जाएंगी तो किसी भी एयर टाइट कंटेनर में आप इनको भर कर रख लें और जब भी आपका मीठा खाने का मन हो तभी आप इसको खा सकते हैं। व्रत उपवास में भी आप इसको बना सकते हैं और आप इसको ऐसे भी बनाकर खा सकते हैं। ये वैसे भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है गाइस। तो यहाँ पर देख सकते हैं पंचमेवा पंजरी बनकर हमारी तैयार हो चुकी है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।